Hey guys welcome back to the channel once again hopefully आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। आज के इस व्लॉग में आपके साथ थर्सडे का व्लॉग शेयर कर रही हूँ, जिसमें शेयर करूँगी बच्चों का after school healthy snacks and some organising tips and the most important कि रात का जो स्किन केयर है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्यों होता है वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए व्लॉग को स्टार्ट करते हैं। तो आज के व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ दोपहर से। तो बच्चे आएंगे शाम को चार बजे। मैंने सुबह मूंग की छिलका दाल जो होती है वो भिगो के रख दी थी। आज बच्चों के लिए मूंग की छिलका दाल के चीले बनाऊंगी। सो, जो दाल का एक्स्ट्रा पानी था वो मैंने जाली में अलग हटा दिया है और अब मिक्सर जार में इस दाल को पीस लूँगी। तो एक कप दाल के लिए जो मैं पानी डालूँगी वो मैं डालूँगी वन थर्ड कप। अभी इनिशियली वन थर्ड कप डालूँगी, बाद में अगर और ज़रूरत लगेगी तो और पानी डालूँगी। सो माइट भी आपको इस दाल को बीच बीच में थोड़ा सा ऊपर नीचे इस तरीके से स्पून से करना पड़ सकता है ताकि ये इवनली पिसेगी। दाल पिस गई है लेकिन मुझे थोड़ी थिक लग रही है, लेकिन जब बच्चे आएंगे तब मैं इसमें थोड़ा सा पानी और डालूंगी और इसकी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लूँगी। मसाले डाल के भी रख देती हूँ मैं इस दाल में। तो मैंने डाला है नमक, साथ में मैं डालूँगी थोड़ी सी मिर्च, गरम मसाला, सूखा धनिया, हल्दी और थोड़ी सी अजवाइन। आप चाहें तो इसमें ग्रीन चिली भी इसी टाइम पर डाल सकते हैं। Give it a good mix. तो आज जो चीले बनेंगे वो बनेंगे पनीर रोस्ट चीले। तो कॉस्को का जो पनीर आता है ना वो बहुत बड़ा आता है। तो वो जो पनीर है वो पूरा आप लगभग उसको एक किलो का मान सकते हैं। तो आधे की तो मैंने शाही पनीर बना दी थी और आधा पनीर आज मैं इन चीलों में यूज़ करूँगी, क्योंकि अगर वो रखा रहेगा पनीर फ्रिज में तो वो ख़राब हो जाएगा। सो I thought बच्चे अच्छे से खा भी लेंगे पनीर और साथ में दाल भी चली जाएगी। जैसे जैसे बर्तन गंदे होते जाते हैं वैसे वैसे मैं डिश वॉशर में लगाती जाती हूँ, सो that रात में बस डिश वॉशर चल जाता है और सुबह सारे बर्तन साफ मिल जाते हैं। So yes, now I am free with my kitchen work and बर्तन भी साफ़ हो गए हैं और बच्चे जैसे स्कूल से आएंगे उनके लिए चीले की भी तैयारी हो गई है। और किचन से थोड़ा सा आगे जाएंगे तो यहाँ पर आता है दोनों ही बच्चों का रूम। ऑल्दो ये रेंटेड अपार्टमेंट है, still let me show you कि मैंने बच्चों के रूम को किस तरीके से अरेंज कर रखा है। तो एंटर करते ही लेफ्ट हैंड साइड इन दोनों की स्टडी टेबल है, जिसको कि मैंने अलग अलग किया हुआ है। पहले भव के लिए स्टडी टेबल नहीं रख रखी थी, लेकिन अब मैंने उसकी भी सेपरेट स्टडी टेबल कर दी है। तो वाइट वाली स्टडी टेबल यतका की है एंड ब्लैक वाली भव की है। तो यतका कुछ क्रिएटिविटी करती है तो उसकी टेबल के ऊपर मैं लगा देती हूँ और टाइम टू टाइम चेंज कर देती हूँ। और भव कुछ क्रिएटिविटी करता है, जैसे ये तीन क्रिएटिविटी भव ने करी है तो उसकी टेबल के ऊपर लगा देती हूँ and time to time change कर देती हूँ।
एंड भव की क्रिएटिविटी के ऊपर जो फ़ोटो आपको अभी दिख रही थी वो मेरी अम्मा जी की है, तो मैंने वो बच्चों के रूम में ही लगा रखी है। एंड भव की टेबल के पास ही एक छोटा सा डस्टबिन रख रखा है ब्लैक कलर का, सो that ये बच्चे जो भी क्रिएटिविटी करते हैं तो उसका जो थोड़ा बहुत डर्ट होता है वो डस्टबिन में ट्रैश कर देते हैं। और अभी ये रेंटेड अपार्टमेंट है, मेरे पास एज सच कोई अलमीरा नहीं है, तो मैंने यतिका की अलमीरा को इस तरीके से सेपरेट किया हुआ है। एक कॉस्को से मेरे पास इस तरीके का ऑर्गेनाइज़र जैसा था, तो इसमें मैंने छः बॉक्सेस लगा रखे हैं जिसमें यतिका के रेगुलर कपड़े लगा रखे हैं। इसी में यतिका अपना बैग भी रखती है। एंड इस तरीके से लगाने से सबसे अच्छा फ़ायदा मेरे को ये हुआ कि यतिका अपने कपड़े खुद ही फोल्ड करके खुद ही लगा लेती है। मैंने सभी बॉक्सेस के ऊपर लिख भी रखा है कि किस बॉक्स में क्या जाएगा। एंड यहाँ पर ये है बच्चों का बंक बेड। तो बंक बेड से पहले यहाँ पे हमने नॉर्मल फ्रेम रख रखा था और ये है उसका मैट्रेस। तो उस मैट्रेस को साइड में डाल दिया है जिस पे आपको ग्रे कलर की बेडशीट दिख रही होगी। और उसी के पास है नाइट लैंप, जब बच्चे रात में पढ़ते हैं तो ये लैंप हम जला लेते हैं। और ये जो मैंने एक वुडन की इस तरीके की ऑर्गेनाइज़र ले रखी है, इसमें मैंने बच्चों के बोर्ड गेम रख रखे हैं। मैं अपने दोनों ही बच्चों के लिए बहुत कम टीवी चलाना प्रेफर करती हूँ। और इस रूम में यहाँ पर ये इस तरीके से दिया हुआ है अलमीरा, इसमें मैंने बच्चों के टॉयज़ लगा रखे हैं, एक में यतिका लिखा है, एक में भव लिखा है, उनका थोड़ा स्टेशनरी सामान वगैरह रख रखा है। और ये है दोनों ही बच्चों की क्लोजेट। तो ये है बच्चों का रूम जो कि इस वाली साइड से देखें तो कुछ इस तरीके का लगता है। दोनों बच्चों की टेबल है, बेड है, ये एक एक्स्ट्रा मैट्रेस है, यतिका की अलमीरा जैसा भी कुछ जो है क्लोथ ऑर्गेनाइजर यहाँ रख रखा है। एंड भव के जो गेम है बोर्ड गेम वो भी रख रखे हैं। तो यस फ्रेंड, ये वही जगह है जहाँ पे मैं मैक्सिमम टाइम बैठ के अपना कुछ रीडिंग, राइटिंग या कुछ कमेंट का आंसर देना होता है तो वो सब मैं यहीं बैठ कर करती हूँ, सो that धूप भी मिल जाती है और मेरे इस तरीके के काम भी हो जाते हैं। एंड विंटर्स में ये वाला जो बच्चों वाला रूम है ये मेरा फेवरेट रूम हो जाता है, क्योंकि इसमें सबसे पहले धूप आती है और बहुत अच्छी आती है और लंबे टाइम के लिए आती है। सो यस, टाइम हो गया है लगभग साढ़े तीन और पौने चार और मैंने यहाँ पर चीले बनाने तैयार कर दिए हैं। तो चीले को फैला दिया है और अब मैं क्या करूँगी, जब ये ऊपर से 80 टू 90 परसेंट तक अच्छे से पक जाएगा, इसके ऊपर जो महीन वाला ग्रेटर होता है उससे अच्छे से पनीर ग्रेट कर लूँगी। लेकिन मेक श्योर कि ये ऊपर से 80 टू 90 परसेंट पक जाना चाहिए। एज you can see मैंने कितनी अच्छी क्वांटिटी में पनीर को ग्रेट कर दिया है। थोड़ा सा स्पून से प्रेस कर दीजिएगा और उसके बाद हम इसको फ्लिप करेंगे। फ्लिप कर लेंगे और नीचे से इस पनीर को अच्छे से रोस्ट होने देंगे। और अब मैं आपको इसको फ्लिप करके दिखाती हूँ। ये देखिए पनीर कितने अच्छे से रोस्ट हो गया है। अगर आप बड़े लोगों के लिए बना रहे हैं तो इसमें ग्रीन चिली, बाकी के जो लाल मिर्च वगैरह ये सब भी एड ऑन कर सकते हैं। आ, क्योंकि ये मैंने केवल बच्चों के लिए बनाया है तो मैं इस पर केवल चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही हूँ।
एंड ये वाला जो चीला है जिसमें आपको ग्रीन चिली दिख रही है आ, ये मैंने विवेक के लिए बनाया है क्योंकि बच्चे तो ग्रीन चिली खाते नहीं हैं। एक गैस पर बन रहे हैं moong dal chilla और दूसरे बर्नर पर मैं बना रही हूँ लड्डू गोपाल जी के भोग के लिए वर्मिसिली की खीर। तो वर्मिसिली की खीर बनाने के लिए मैंने पैन में डाला है पाँच कटोरी दूध, यानी कि आप एक लीटर भी समझ सकते हैं। अब मीडियम फ्लेम पर अब इसमें मैं एक उबाल आने देती हूँ। उबाल आने के बाद इसमें भुने हुए आधी कटोरी जवे डाल दिए हैं। तो पाँच कटोरी दूध के लिए आधी कटोरी जवे इनफ रहते हैं। बीच बीच में चलाते रहेंगे जब तक कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है खीर जैसी नहीं आ जाती है। तो देखिए ये वाली जो कटोरी है ये पाँच कटोरी दूध और इसी कटोरी से आधी कटोरी भुने जवे इनफ रहते हैं। जब तक खीर बन के तैयार होगी जब तक मैं यहाँ पर लड्डू गोपाल जी का चीले का भोग लगा दे रही हूँ। खीर को तो लो टू मीडियम फ्लेम पर खदकने के लिए छोड़ दिया है और मैं अब आ गई हूँ लिविंग रूम में क्योंकि बच्चों के आने का टाइम हो गया है।
अच्छा लग रही हूँ?
तो आज बच्चे विवेक के साथ आए थे तो मुझे नीचे तक नहीं जाना पड़ा लेने। और खीर को भी मैंने बीच बीच में चला दिया था और खीर की कंसिस्टेंसी परफेक्ट हुई है या नहीं हुई है, इसका सबसे अच्छा तरीका है कि जो वर्मिसली है वो ऊपर फ्लोट होने लग जाएगी। एंड the second thing, जब आप इस खीर को कलची से चलाएंगे यानी गिराएंगे तो ये एक साथ गिरेगी, ऐसा नहीं है कि वर्मिसली अलग गिरेंगे और दूध अलग गिरेगा। अब बस इसमें मैं डाल देती हूँ चीनी। तो तो बस चीनी भी मैंने इसमें डाली है आधा कप, यानी कि आधा कटोरी। तो यानी जितनी कटोरी हमने भुने जवे लिए थे उतनी ही इसमें चीनी जाएगी। और आप देख सकते हैं खीर की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट हो गई है। मैं आपको एक बार इसको गिरा के भी दिखा देती हूँ। तो देखिए एक साथ जवे और एक साथ दूध दोनों ही चीज़ें एक साथ नीचे गिर रही हैं, यानी कि खीर बनके हो गई है तैयार। चीनी डालने के बाद बस थोड़ी देर और पका लीजिएगा और खीर एकदम परफेक्ट बनके हो जाएगी तैयार। एंड लास्ट में मैं इसमें डाल दे रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर, इसको भी कर देंगे मिक्स। तो मैंने चीले बना के पहले ही रख दिए थे, लेकिन जब तक बच्चे आए जब तक वो गर्म थे, तो भव ने अपना ऑलमोस्ट चीला फिनिश कर लिया है। और यतका भी शावर लेकर आएगी उसको भी मैं दे दूँगी चीला। एंड पूरे दिन में बच्चों के लिए थोड़ा सा टाइम पैम्पर करने के लिए भी ज़रूर निकालना चाहिए, क्योंकि कई बार होता क्या है, हम बच्चों से आते ही स्कूल से पूछते हैं कि आज इंग्लिश में क्या हुआ, हिंदी में क्या हुआ, मैथ्स, साइंस, सोशल कितने मार्क्स आए, और इन्हीं सब चीज़ों में हम उनको पैम्पर करना भूल जाते हैं। और कईयों बार बच्चे अपने पैम्पर को इतना मिस करते हैं कि वो फिर वो पैम्पर बाहर सर्च आउट करते हैं। तो मेरा मानना मानना है कि बच्चों के लिए पूरे दिन में पैम्पर करने के लिए भी थोड़ा सा टाइम ज़रूर निकालना चाहिए। नो डाउट कि बच्चों के लिए स्टडी बहुत ज़रूरी है, लेकिन जो प्यार बच्चे हमसे एक्सपेक्ट करते हैं वो ऐसा ना हो उनकी स्टडी के बारे में ज़्यादा सोचकर हम वो प्यार उनका मिस ना कर दें या वो जो पैम्पर है उसे बाहर ना सर्च आउट करने लग जाए। इसलिए एटलीस्ट हमें कोशिश करनी चाहिए कि थोड़ा सा टाइम बच्चों के पैम्पर के लिए भी ज़रूर निकालना चाहिए। आज यतका और भव के स्कूल में बुक फेयर था तो ये बच्चे वहाँ से कुछ लाए तो बस मुझे दिखा रहे थे। तो बस मैं उनकी सारे दिन की जो स्कूल की बातें होती हैं सबसे पहले आके वही सुनती हूँ। उसके बाद जो आगे के होमवर्क वगैरह के काम होते हैं वो हम लोग मिलके करते हैं।
देती हूँ। यहाँ पे आपको लिखना है अपना नेम क्या लिखना है?
नेम
अब ये ये बोलो बोलो क ए ब कैब
का ए ब कैप ये का
कैब। आप बैठ जाओ अब हम मैं फिर आपको समझाती हूँ।
कैब हमको करना नहीं पड़ेगा।
हम्म, बैठो। आप
bed
where is bed हम्म और बताओ एक पेंसिल है ना।
क ए cat
So you have to match हाँ तो
आया। One two three four five.
कल जो है इसको ना कपड़े ढंग से पहना के भेजना।
हाँ लाओ मेरी गोटी दो।
भव ने अपना होमवर्क कर लिया था और बाहर हो गया है बहुत ज़्यादा ठंडा तो अब बच्चों को मैं बोर्ड गेम में या किसी अदर एक्टिविटी में ही बिज़ी कर लेती हूँ। तो भव के साथ मेरे पास टाइम था, डिनर मेरा बना हुआ रखा था तो मैं बोर्ड गेम खेल रही हूँ।
चलो तो अब आरती करते हैं और भोग लगाते हैं खीर का और उसके बाद हम आप
मम्मा इतनी देर से बनाना यूज़ नहीं हो रहे।
एक्चुअली ये अच्छे से येलो नहीं हुए हैं। चलो अब खीर खाएँगे। आओ भोग लगाओ मेरे मोहन तो how it is yum yum है ना?
और एक्सीडेंट से हुआ? मैं accident
किचन का सारा काम करने के बाद और अब बस मैं भगवान जी को भी शयन करा दूँगी, क्योंकि विंटर्स में भगवान जी को आठ से नौ के बीच में मैं जनरली शयन करा देती हूँ।
Absolutely. Do not look inside at Walter S. Lis Lin Latest.
S Walter S Leeds.
And सारा बच्चों का होमवर्क कराने के बाद यतका के मैं बालों में लगा रही हूँ ऑयल। यतका और भव के आज फ्लू वैक्सीनेशन लगा है तो भव तो सो गया है, सोचा यतका के थोड़ा ऑयलिंग कर देती हूँ। तो वैक्सीनेशन के बाद थोड़ा जो टायर्डनेस होती है उसमें आराम मिल जाएगा। और बच्चे यहाँ पर अपना होमवर्क करके दूध वगैरह पीकर और एक बार और मील उन बच्चों ने ले ली थी और सो गए हैं। और मैंने भी अपना night time skin care routine कर लिया है। Night time skin care routine इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि हम जो सुबह क्रीम लगाते हैं उसमें सनस्क्रीन लोशन होता है और रात में सनस्क्रीन लोशन की कोई भी ज़रूरत नहीं होती है। तो उसको न्यूट्रलाइज़ करने के लिए नाइट टाइम स्किन केयर बहुत ज़रूरी होता है। Plus night time skin care से स्किन जो है बहुत अच्छे से नरिश हो जाती है। तो इसलिए मॉर्निंग और नाइट दोनों में ही अगर आप अपना स्किन केयर करेंगे तो दोनों टाइम स्किन केयर करने से स्किन में जो रिंकल्स, ड्राइनेस की प्रॉब्लम होती है वो धीरे धीरे करके रिजॉल्व होने लग जाती है। मैं यहीं पर करती हूँ एंड। व्लॉग अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.